Hello students, स्वागत है आपका हमारे Quick Study channel पे, जिसमें मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ राजस्थान की कला एवं संस्कृति का जो टॉपिक है संत एवं संप्रदाय। तो स्टूडेंट, मैं आपको बता दूं ये क्लास राजस्थान पशु परिचर, राजस्थान BSTC exam और जो CET है, साथ ही साथ जो PTET के एग्ज़ाम है उनके लिए होने वाली है। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। चैनल पर आप नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आपको न्यू वीडियो नोटिफिकेशन मिलने में आसानी रहे। स्टूडेंट, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को शेयर ज़रूर करिए। आप इस वीडियो को उन फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करिए जो राजस्थान गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो स्टूडेंट, आज का जो हमारा टॉपिक है वह संत एवं संप्रदाय रहने वाला है। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर वन, गरीबदास जी, संत दास जी, जगन्नाथ जी, माधव दास जी आदि संतों का संबंध किस संप्रदाय से माना जाता है? हमारे ऑप्शन है option A Dadu Panth, option B Lal Das ji संप्रदाय, ऑप्शन सी है राम स्नेही संप्रदाय, ऑप्शन डी है जसनाथी संप्रदाय। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में सही आंसर है ऑप्शन ए दादू पंथ। जो भी संत थे जैसे गरीबदास जी, संत दास जी, जगन्नाथ जी, माधव दास जी आदि जो संत हैं यह दादू पंथ से संबंधित हैं। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं जो दादू पंथ है इसके जो संस्थापक हैं वह संत दादू दयाल जी हैं और इस पंथ की जो प्रधान पीठ है वह नारायणा या नरेना जो कि सांबर जयपुर ग्रामीण में पड़ता है वहाँ पर है। तो स्टूडेंट, वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आपको न्यू वीडियो नोटिफिकेशन मिलने में आसानी रहे। क्वेश्चन नंबर टू है, संत मावजी का संबंध है। हमारे ऑप्शंस हैं option A Dungarpur, option B Jodhpur, option C Bikaner, option D है अलवर। क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर है ऑप्शन ए, जो डूंगरपुर है वहां से संत मावजी का संबंध है। संत मावजी का जन्म डूंगरपुर के साबला गांव के अंदर एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं इनका जो पंथ है वह निष्कलंक संप्रदाय या निष्कलंक पंथ है। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। उम्मीद करता हूं आप हमारी वीडियो को पूरा देखेंगे, जिससे आपके टोटल क्वेश्चन समझ में आए और एग्जाम में गलत होने के चांसेस बहुत कम रहे। क्वेश्चन नंबर थ्री है, निम्न में से कौन विश्नोई संप्रदाय का संस्थापक था? तो हमारे ऑप्शन है option A Harbuji, option B Pabuji, option C Jamboji, option D Gogaji. Question number three में सही आंसर है ऑप्शन सी जाम्भोजी। जाम्भोजी जिन्हें विश्नोई संप्रदाय का संस्थापक माना जाता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं इन्हें जाम्भोजी या जम्बेश्वर जी भी बोला जाता है। इनका जन्म चौदह सौ इक्यावन में हुआ था। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, इनका जो जन्म हुआ था वह नागौर के पीपासर गांव के अंदर हुआ था। और इनकी जो प्रधान पीठ है वह समराथल के अंदर है। क्वेश्चन नंबर फोर है, संत पीर शाह अली और तुकनगिर ने 400 साल पहले मेवाड़ के किस ख्याल की रचना की? हमारे ऑप्शंस है, option A Khyal Baharmali, option B Chand Nilgiri, option C Turra Kalangi Khyal, option D है मीरा मंगल। क्वेश्चन नंबर फोर में सही आंसर है ऑप्शन सी तुरुंग तुर्रा कलंगी ख्याल। जो संत पीर शाह अली और तुकनगीर है उन्होंने 400 साल पहले मेवाड़ के अंदर तुर्रा कलंगी ख्याल की रचना की। वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि समाज सुधारक ने अपने शिष्यों से उनतीस नियमों का पालन करने हेतु जोर दिया। तो हमारे ऑप्शन है, option A Pipa ji, option B Jambho ji, option C Dadu Dayal ji, option D है Jasnath ji. Question number five में सही आंसर है ऑप्शन बी जाम्भो जी, जिन्हें जम्बेश्वर जी भी बोला जाता है। इन्होंने अपने शिष्य को उनतीस नियमों का पालन करने हेतु जोर दिया था। जाम्भो जी के जो प्रमुख ग्रंथ है वह जंप संहिता और विष्णु ही धर्म प्रकाश है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, राजस्थान के संत पीपा के गुरु थे। तो हमारे ऑप्शंस है, option A Ramanuj, option B Ramanand, option C Raidas, option D है Dadu Dayal. Question number six में सही आंसर है ऑप्शन बी रामानंद। जो राजस्थान के संत पीपा थे उनके गुरु रामानंद थे। स्टूडेंट, वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। साथ ही साथ जो संत पीपा है यह गागरोन के शासक थे, खींचीवंशी थे और इनके गुरु थे रामानंद थे। और इनका जो मंदिर है वह बाड़मेर के समुद्री गांव में भव्य मंदिर बना हुआ है। साथ ही साथ इनके जहाँ जो मंदिर है वहाँ पर प्रतिवर्ष चैत्र शुक्ल पूर्णिमा को मेला भरता है और जो इनका अनुयायी है या इनको मानने वाला जो समाज है वह दर्जी समाज है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, राजस्थान के कौन से प्रसिद्ध संत बीकानेर के करतरियासर से संबंधित है? ऑप्शन है, option A Haridas, option B Siddh Jasnath, option C Jambhoji, option D है Dariyav ji. Question number seven का सही आंसर है ऑप्शन बी संत सिद्ध संत सॉरी सिद्ध जसनाथ, जिनका संबंध बीकानेर के करतरियासर से संबंधित है।
जसनाथ जी का जन्म चौदह सौ बयासी ईस्वी को करतरियासर बीकानेर में हमीर जाट व रूपादे के घर हुआ था। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, इनका जो गुरु, इनके जो गुरु हैं ये गोरखनाथ जी हैं और इन्होंने जसनाथी संप्रदाय है उसका प्रवर्तन किया था और इनकी जो प्रधान पीठ है ये करतरियासर में स्थित है। क्वेश्चन नंबर एट है, चरणदास जी संप्रदाय की प्रधान पीठ कहाँ है? हमारे ऑप्शन है, option A Delhi, option B Alwar, option C Bikaner, option D है सीकर। क्वेश्चन नंबर एट में सही आंसर है ऑप्शन ए दिल्ली। जो चरणदास जी है उनकी जो प्रधान पीठ है ये दिल्ली के अंदर स्थित है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, जो चरणदास जी है इनका जो मूल नाम या प्रारंभिक नाम था वह रणजीत था और जो इनका जन्म हुआ था वह सत्रह सौ तीन के अंदर अलवर जिले के डेहरा गांव में हुआ था और इनकी माता का नाम था वह कुंजूबाई था तथा पिता का नाम मुरलीधर था। इन्होंने जो नियम दिए थे वह बयालीस नियम थे। क्वेश्चन नंबर नाइन है, बोरा मुस्लिम संत अब्दुल रसूल की लोकप्रिय मजार कहाँ स्थित है? ऑप्शन है, option A Banswara, option B Bikaner, option C Jaipur, option D है भीलवाड़ा। क्वेश्चन नंबर नाइन में सही आंसर है ऑप्शन ए बांसवाड़ा। जो बोहरा मुस्लिम संत अब्दुल रसूल की लोकप्रिय मजार है वह बांसवाड़ा के अंदर स्थित है। क्वेश्चन नंबर टेन है, संत पीपाजी का जन्म स्थान निम्नलिखित में से कौन सा है? ऑप्शन है, option A Gagron, option B Kartariyarsar, option C Pipasar, option D है बिलाड़ा। क्वेश्चन नंबर टेन में सही आंसर है ऑप्शन ए गागरोन। जो संत पीपाजी का जन्म है वह गागरोन के अंदर हुआ था। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, इनके जो बचपन का नाम था वह प्रताप सिंह था और इन्हें राजस्थान में भक्ति आंदोलन शुरुआत करने वाला माना जाता है या भक्ति आंदोलन के शुरुआत करने वाले पहले संत माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, अलखिया संप्रदाय की स्थापना किसने की? हमारे ऑप्शन है, option A Lalgiri, option B Bholanath, option C Charandas, option D है Sant Das ji. Question number eleven में सही आंसर है ऑप्शन ए लालगिरी। लालगिरी के द्वारा अलखिया संप्रदाय की स्थापना की गई थी। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, इनका जन्म चूरू जिले के जो सुलखिया गांव है वहां पर हुआ था और जो इस संप्रदाय की जो प्रधान पीठ है वह बीकानेर के अंदर स्थित है। और इस संप्रदाय का जो प्रमुख ग्रंथ है वह अलख स्तुति प्रकाश है। स्टूडेंट, वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए। चैनल पर नहीं है तो फटाफट से चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब ताकि आपको न्यू वीडियो नोटिफिकेशन मिलने में आसानी रहे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, संत पीर शाह अली तुकनगीर ने 400 साल पहले मेवाड़ में किस ख्याल की रचना की थी? मैंने आपको अभी भी बताया था इसके बारे में। देखते हैं इसके option. Khyal Barmali, option B Chand Nilgiri, option C Turanga Kalangi Khyal, option D है Meera Mangal. Question number twelve में सही आंसर है ऑप्शन सी तुरंगा कलंगी ख्याल की रचना तुकनगीर और शाह अली द्वारा मेवाड़ के अंदर की गई थी। इसके अंदर जो तुरंगा कलंगी में स्त्री पात्रों की भूमिका भी किसके द्वारा निभाई जाती है? पुरुषों के द्वारा निभाई जाती है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, आचार्य तुलसी ने अणुव्रत आंदोलन का सूत्रपात कब किया? ऑप्शन है ऑप्शन ए उन्नीस सौ बयालीस, ऑप्शन बी उन्नीस सौ उनचास, ऑप्शन सी उन्नीस सौ पैंतालीस, ऑप्शन डी उन्नीस सौ बावन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में सही आंसर है ऑप्शन बी उन्नीस सौ उनचास के अंदर आचार्य तुलसी ने अणुव्रत आंदोलन का सूत्रपात किया था। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, इनका जन्म नागौर राजस्थान के अंदर हुआ था। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, जसनाथी संप्रदाय की स्थापना किसने की? ऑप्शन है option A Laldas, option B Jasnath, option C Haridas, option D है Nath Muni. Question number fourteen में सही आंसर है ऑप्शन बी जसनाथ। जसनाथ के द्वारा जसनाथी संप्रदाय की स्थापना की गई थी। और मैंने आपको बताया था जसनाथ जी का जन्म है वह चौदह सौ बयासी को करतियासर बीकानेर के अंदर हुआ था। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, सहजोबाई का गुरु कौन था? हमारे ऑप्शन है option A Laldas, option B Charandas, option C Ramcharan, option D Kripa Ram. Question number fifteen में सही आंसर है ऑप्शन बी चरणदास। चरणदास जी जो कि सहजोबाई के गुरु थे। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, सहजोबाई के साथ साथ इनकी एक शिष्या और थी, वह है दया बाई। सहजोबाई का जन्म मेवात प्रदेश के डेहरा ग्राम के अंदर हुआ था। स्टूडेंट, उम्मीद करता हूं आप हमारी वीडियो को पूरा देख रहे हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, सही युग्म को सुमेलित कीजिए। हमारे जो युग्म है वह है Jasnath ji Rewasa Sikar, option B Sheetla Mata Chaksu Jaipur, option C Jambhoji Mukam Nokha, option D है जीण माता करतियासर बीकानेर। हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए चार तीन चार दो तीन एक, ऑप्शन बी एक दो तीन चार, ऑप्शन सी दो एक चार तीन, ऑप्शन डी तीन चार एक दो। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में सही आंसर है ऑप्शन ए चार दो तीन एक। जो जसनाथ जी है उनका जन्म करतियासर बीकानेर के अंदर हुआ। जो शीतला माता है उनका जन्म चाकसू अजमेर में हुआ। जो जाम्भोजी है यह मुकाम नौका और जो जीण माता है ये रेवासा सीकर के अंदर स्थित है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, निम्नलिखित में से गलत युग्म बताइए। तो हमारे ऑप्शन है, ऑप्शन ए Sant Navaldas ji Nalveshwar Anupvani, option B Sant Sahajobai Geet Govind Tika, option C Sant Ramdev ji चौबीस वाणियाँ, ऑप्शन डी संत रामनाथ रामनाथ काव्या द्रौपदी विनय। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में सही आंसर है ऑप्शन बी संत सहजोबाई गीत गोविंद टीका। यह संत सहजोबाई द्वारा नहीं लिखा गया है। जो सहजोबाई की प्रमुख रचना थी वह सहज प्रकाश शब्दवाणी है और जो गीत गोविंद टीका है ये मीराबाई द्वारा लिखी गई रचना है। स्टूडेंट, वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। क्वेश्चन नंबर एटीन है, संत मावजी के शिष्य मुख्यतः हैं। ऑप्शन है, option A Rebari, option B Jat, option C Chhipa, option D है गुजर। क्वेश्चन नंबर एटीन में सही आंसर है ऑप्शन ए रेबारी। जो रेबारी जाति है वह संत, सॉरी, जो संत पाबूजी है उनकी जो रेबारी जाति है वह प्रमुख शिष्य है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, पाबूजी का जन्म कोलूमंड जो कि जोधपुर के अंदर है वहां पर हुआ था और इनको लक्ष्मण का अवतार माना जाता है। पाबूजी को लक्ष्मण का अवतार माना जाता है। इन्हें ऊँटों का देवता, प्लेग रक्षक के रूप में भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी है, नाइनटीन है, दादू और उनके शिष्यों की रचनाएं अधिकतर किस भाषा में पाई जाती है? ऑप्शन है, option A Mewari, option B Dhundhari, option sorry option A Mewati, option B Dhundhari, option C Mewari, option D Marwari. Question number nineteen में सही आंसर है ऑप्शन बी ढूंढाड़ी। जो दादू और उनके शिष्य उनकी रचनाएं अधिकतर ढूंढाड़ी भाषा में पाई जाती है। दादू जो संत दादू दयाल जी है उनका जन्म पंद्रह सौ चौवालीस ईस्वी को अहमदाबाद के अंदर हुआ था और उन्होंने उन्नीस वर्ष की आयु में सांभर जो कि राजस्थान है, राजस्थान के अंदर है, वहाँ पर अपने सिद्धांतों का प्रचार प्रसार प्रारंभ किया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, राजस्थान के किस संत और रामानंद के शिष्य ने अपने राज्य को त्याग कर गुरु मंडली में सम्मिलित हुए? तो हमारे ऑप्शन है, option A Dhanna ji, option B Jambo ji, option C Pipa ji, option D है Raidas ji. Question number twenty में सही आंसर है ऑप्शन सी संत पीपा जी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहाँ है? ऑप्शन है, ऑप्शन ए किशनगढ़ में, ऑप्शन बी सलेमाबाद में, ऑप्शन सी सालासर में, ऑप्शन डी खेड़ापा में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में सही आंसर है ऑप्शन बी सलेमाबाद के अंदर जो निम्बार्क संप्रदाय है उसकी प्रधान पीठ स्थित है।
Question number twenty two है, संत पीपा के गुरु थे। ऑप्शन है option A Ramanuj, option B Kabir, option C Ramanand, option D है शंकराचार्य। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में सही आंसर है ऑप्शन सी रामानंद, जो कि संत पीपा के गुरु थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, डूंगरपुर जिले में माही नदी के किनारे स्थित गलियाकोट वर्तमान में किस संप्रदाय की प्रमुख केंद्र है? किस संप्रदाय का प्रमुख केंद्र है? तो हमारे ऑप्शन है ऑप्शन ए दाऊदी बोहरा संप्रदाय, ऑप्शन बी वैष्णव संप्रदाय, ऑप्शन सी वल्लभ संप्रदाय, ऑप्शन डी राम स्नेही संप्रदाय। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री में सही आंसर है ऑप्शन ए दाऊदी बोहरा संप्रदाय का प्रमुख केंद्र है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, विश्नोई संप्रदाय के संस्थापक कौन है? तो ऑप्शन है option A Dhanna ji, option B Jambhoji, option C Teja ji, option D है Ramdev ji. Question number twenty four में सही आंसर है ऑप्शन बी धन, जो जाम्भोजी है वह विश्नोई संप्रदाय के संस्थापक माने जाते हैं और इन्होंने बीस प्लस नौ नियम दिए थे, उनतीस नियम दिए थे उन जिनका पालन करना इन अपने शिष्यों के लिए जरूर, इनके शिष्यों के लिए जरूरी था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, जोधपुर में महामंदिर राजस्थान के किस संप्रदाय की प्रमुख गद्दी है? ऑप्शन है ऑप्शन ए रामानुज संप्रदाय, option B Kabir Panth, option C Dadu Panth, option D है Nath Panth. Question number twenty five में सही आंसर है ऑप्शन डी नाथ पंथ। जो जोधपुर में महामंदिर है राजस्थान में, वह नाथ पंथ का प्रमुख गद्दी मानी जाती है। स्टूडेंट, ये थे हमारे टॉप ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले। स्टूडेंट, वीडियो देखने के लिए थैंक यू. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।